हेलो विद्यार्थियों, तो chemistry के इस लेक्चर में आज मैं आप सभी को यहाँ पर जो है तीन टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बताने वाला हूँ। ये ऐसे टॉपिक हैं जो अब तक बोर्ड पेपर में सबसे अधिक बार रिपीट हुए हैं और इनके आने के चांसेस भी इस बार सबसे ज़्यादा हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लीजिएगा। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर जो है board exam के लिए एक बेस्ट तैयारी करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो है आप बूस्टर 2.0 बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका प्राइस ओनली 599 है। इससे संबंधित तो कोई भी जानकारी चाहिए तो आप LV Classes app डाउनलोड कर लीजिए या फिर आप दिए गए नंबर पर WhatsApp या फिर कॉल भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
ये अभिक्रिया की आणविकता के बारे में, यानी कि आणविकता क्या होती है, तो इसके लिए पहले आपको यहाँ पर कुछ पॉइंट समझने हैं। तो यहाँ पर आप आणविकता को जो है बहुत ही अच्छे से समझ जाएंगे। जैसे कि यहाँ पर हम लोग बात करेंगे रासायनिक अभिक्रिया की, तो रासायनिक अभिक्रिया जो होती है ये दो प्रकार की होती है। इसके बारे में ये पॉइंट आप लोग याद रखेंगे कि रासायनिक अभिक्रिया जो होती है ये यहाँ पर दो प्रकार की होती है। एक होती है सरल रासायनिक अभिक्रिया या फिर इसे बोला जाता है प्रारंभिक अभिक्रिया। इसके अलावा दूसरी होती है जटिल अभिक्रिया। एक होती है आपकी सरल रासायनिक अभिक्रिया और दूसरी होती है जटिल रासायनिक अभिक्रिया। तो अगर यहाँ पर हम लोग सरल रासायनिक अभिक्रिया की बात करें तो इसके बारे में आप लोग याद रखेगा कि ये अभिक्रिया जो है केवल एक पद में जो है पूरी हो जाती है, यानी कि आप बोल सकते हैं ऐसी अभिक्रिया जो केवल एक पद में या फिर बोल सकते हैं एक चरण में पूरी होती है, उससे बोला जाता है रासायनिक अभिक्रिया या फिर प्रारंभिक अभिक्रिया। और अगर यहाँ पर हम लोग जटिल अभिक्रिया की बात करें तो इसके बारे में आप लोग याद रखेगा कि ये अभिक्रिया जो है दो या फिर दो से अधिक पदों में पूरी होती है। यहाँ पर ये अभिक्रिया जो है दो या दो से अधिक पदों में पूरी होती है और जो सरल रासायनिक अभिक्रिया होती है ये केवल एक पद में पूरी होती है। तो यहाँ पर जो सरल रासायनिक अभिक्रिया है वो संतुलित होनी चाहिए। ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा कि अभिक्रिया जो है संतुलित होनी चाहिए। तो संतुलित करने के बाद उस अभिक्रिया में जितने भी अभिकारक के अणु भाग लेते हैं उन्हीं अणुओं की संख्या को बोला जाता है अभिक्रिया की आणविकता। ये आप लोग याद रखिएगा, संतुलित करने पर उसमें अभिकारक के जितने अणु भाग लेते हैं, अभिकारक के जितने अणु भाग लेते हैं, भाग लेते हैं उन्हें जो है अभिक्रिया की आणविकता कहते हैं। और अगर यहाँ पर हम लोग जटिल अभिक्रिया की बात करें तो यहाँ पर याद रखिएगा इसमें जो है अभिक्रिया की कुल आणविकता नहीं होती है, क्योंकि ये अभिक्रिया जो है यहाँ पर दो या फिर दो से अधिक पदों में पूरी होती है। अगर यहाँ पर सभी अलग-अलग पदों की आप आणविकता ज्ञात करना चाहें तो ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन कुल आणविकता यहाँ पर आप ज्ञात नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर बात होगी संतुलित सरल रासायनिक अभिक्रिया की। तो वही यहाँ पर ध्यान दीजिए, बताया गया कि किसी संतुलित सरल रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक अणुओं की कुल संख्या को अभिक्रिया की आणविकता कहते हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे परिभाषित कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पर एग्जाम्पल की बात करें तो अब ध्यान दीजिए, यहाँ पर आप एग्जाम्पल के माध्यम से आप इसे किस प्रकार से समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम लोग प्रयोग कर सकते हैं टू एच आई यानी कि हाइड्रोजन आयोडाइड, इससे यहाँ पर बनता है आपका एच टू और प्लस आई टू, इस प्रकार से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें जो है एच आई के कितने अणु भाग ले रहे हैं, यहाँ पर दो अणु इसके भाग ले रहे हैं क्योंकि इसके आगे दो लिखा है। तो यहाँ पर इसके आगे दो अणु भाग ले रहे हैं, इसका मतलब इसकी आणविकता जो है यहाँ पर दो हो जाएगी। इसकी जो आणविकता होगी यहाँ पर वो हो जाएगी दो, इस प्रकार से। और अगर यहाँ पर हम लोग दूसरे एग्जाम्पल की बात करें तो आप बता सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए एच टू ओ टू, तो इससे यहाँ पर आपका बन जाएगा एच टू ओ, इसके अलावा यहाँ पर हाफ ओ टू, इस प्रकार से। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें एच टू ओ टू के आगे कितना है, कुछ भी नहीं दिया गया, इसका मतलब यहाँ पर कितना होना चाहिए, एक होना चाहिए। तो इसका मतलब यहाँ पर अभिकारक के एक अणु भाग ले रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पर आणविकता कितनी हो जाएगी, एक हो जाएगी। यहाँ पर जो आणविकता होगी वो हो जाएगी वन। यही आपको बताया गया था कि किसी संतुलित रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक, यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये आपका अभिकारक है, ये आपका यहाँ पर क्या है, अभिकारक है। तो भाग लेने वाले अभिकारक के अणुओं की जो संख्या होती है उसी संख्या को हम लोग यहाँ पर बोलते हैं अभिक्रिया की आणविकता। तो ये आप लोग यहाँ पर इसके बारे में याद रखिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए, अब आप यहाँ पर पढ़ेंगे अभिक्रिया की आणविकता तथा कोटि में अंतर। तो अब ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर लिख सकते हैं अभिक्रिया की आणविकता, अभिक्रिया की आणविकता, और यहाँ पर आप लिख सकते हैं अभिक्रिया की कोटि, अभिक्रिया की कोटि। तो आपको इसमें अंतर बताना है। तो सबसे पहला अंतर तो याद रखिएगा कि जो आणविकता है इसे क्रियाविधि द्वारा ज्ञात करते हैं और अभिक्रिया की जो कोटि होती है इसे हमेशा प्रयोगों द्वारा ज्ञात किया जाता है। तो पहला तो अंतर आप यही बता सकते हैं यहाँ पर कि इसे क्रियाविधि, क्रियाविधि द्वारा ज्ञात करते हैं, द्वारा ज्ञात करते हैं। और इसके अलावा कोटि के बारे में बता सकते हैं, इसे जो है प्रयोगों द्वारा ज्ञात किया जाता है, इसे प्रयोगों द्वारा, प्रयोगों द्वारा ज्ञात करते हैं, करते हैं। ये आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा। इसके अलावा अगर आणविकता की बात करें तो आणविकता जो है ये एक सैद्धांतिक मान होता है और जो अभिक्रिया की कोटि होती है ये एक प्रायोगिक मान होता है, क्योंकि पहले ही बताया गया कि इसे प्रयोगों द्वारा ज्ञात करते हैं। तो आप बता सकते हैं कि यह एक सैद्धांतिक मान होता है, सैद्धांतिक मान होता है, मान होता है, जिसे कि यहाँ पर अभिक्रिया के आधार पर जो है ज्ञात किया जाता है। इसके अलावा आप इसके बारे में बता सकते हैं कि यह जो है एक प्रायोगिक मान है, यह एक प्रायोगिक मान होता है, प्रायोगिक मान होता है, जिससे वेग समीकरण में जो है अभिकारकों की सांद्रताओं के घातों के द्वारा जो है ज्ञात किया जाता है। याद रखिएगा कि ये जो है एक सैद्धांतिक मान होता है जिसे अभिक्रिया के आधार पर ज्ञात किया जाता है, और यहाँ पर ये जो है एक प्रायोगिक मान होता है जिसे वेग समीकरण में अभिकारकों की सांद्रताओं के घातों के योग द्वारा जो है प्राप्त किया जाता है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए अगला, आप बता सकते हैं कि जो आणविकता है ये जो है शून्य नहीं हो सकती, यानी कि आणविकता का मान कभी भी शून्य नहीं होता है, लेकिन जो अभिक्रिया की कोटि होती है ये शून्य हो सकती है। तो आप बता सकते हैं कि इसका मान, इसका मान शून्य नहीं हो सकता है, शून्य नहीं हो सकता है। इसके अलावा अभिक्रिया की कोटि के बारे में आप बता सकते हैं कि इसका मान जो है शून्य हो सकता है, इसका मान शून्य हो सकता है। अब इसके बाद ध्यान दीजिए चौथा, तो यहाँ पर याद रखिएगा कि अभिक्रिया की जो आणविकता होती है ये हमेशा एक पूर्ण संख्या होती है, यानी कि इसका मान जो होता है वो एक पूर्ण संख्या होता है, यानी कि एक दो तीन इस प्रकार से। और जो कोटि होती है इसका मान भिन्नात्मक और पूर्ण संख्या दोनों प्रकार का हो सकता है। तो आप बता सकते हैं यहाँ पर आणविकता के बारे में कि इसका मान, इसका मान सदैव एक पूर्ण संख्या, सदैव एक पूर्ण संख्या जैसे कि एक, दो या फिर तीन होती है। ये आप लोग याद रखिएगा, यहाँ पर इसका मान जो है एक पूर्ण संख्या होती है। और इसके अलावा अगर कोटि की बात करें तो आप यहाँ पर बता सकते हैं कि इसका मान, इसका मान पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या या फिर भिन्नात्मक, इसका मान जो है पूर्ण संख्या के साथ साथ जो है भिन्नात्मक भी हो सकता है, जैसे कि एक बटे दो, तीन बटे दो, इस प्रकार की संख्याएं भी हो सकती हैं। तो यहाँ पर बता सकते हैं भिन्नात्मक संख्या दोनों प्रकार का हो सकता है, दोनों प्रकार का हो सकता है। तो ये अंतर याद रखेगा। इसके अलावा आप लोग याद रखेगा कि जो आणविकता है इसका मान हमेशा धनात्मक ही होता है, लेकिन कोटि जो है ये धनात्मक और ऋणात्मक दोनों प्रकार की हो सकती है। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर अगला पॉइंट, आप इसमें बता सकते हैं कि इसका मान, इसका मान सदैव धनात्मक होता है, सदैव धनात्मक होता है, होता है। इसके अलावा इसमें आप बता सकते हैं कि इसका मान धनात्मक, इसका मान धनात्मक व ऋणात्मक, ऋणात्मक दोनों प्रकार का हो सकता है, दोनों प्रकार का हो सकता है। तो ये अंतर आप यहाँ पर इन दोनों में याद रखिएगा। और इसके अलावा ये टॉपिक जो है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसलिए इससे आप लोग जो है बहुत ही अच्छे से तैयार करिएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर अगला है आरहेनियस समीकरण। ये जो टॉपिक है ये बहुत ही महत्वपूर्ण है बोर्ड परीक्षा की दृष्टि से। तो ये जो समीकरण है ये भी ताप की निर्भरता से ही संबंधित है, यानी कि आप बोल सकते हैं कि अभिक्रिया वेग पर जो है ताप का क्या प्रभाव पड़ता है वो इसके द्वारा आप यहाँ पर समझ सकते हैं। तो ध्यान दीजिए इसमें बताया है कि अभिक्रिया के वेग पर ताप के प्रभाव को स्पष्ट करने के लिए आरहेनियस ने एक समीकरण प्रस्तुत की, जिसे यहाँ पर जो है आरहेनियस समीकरण कहते हैं। यानी कि किसी भी अभिक्रिया के वेग पर जो है ताप के प्रभाव को स्पष्ट करने के लिए आरहेनियस ने जो है एक समीकरण प्रस्तुत किया, जिसे ही बोला जाता है आरहेनियस समीकरण। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर आरहेनियस समीकरण क्या है, याद रखेंगे आप लोग, के बराबर ए ई की पावर, यहाँ पर ध्यान दीजिए ई की पावर में होता है माइनस कैपिटल ई यहाँ पर ए, और बट्टे में यहाँ पर होता है आर टी। इस प्रकार से इसे बोला जाता है यहाँ पर आरहेनियस समीकरण। इसी के द्वारा जो है अभिक्रिया के वेग पर ताप के प्रभाव को स्पष्ट किया जाता है। अब इसमें ध्यान दीजिए, आप बता सकते हैं यहाँ पर कि जहाँ इसमें आया है यहाँ पर कैपिटल ए, इसके अलावा ध्यान दीजिए ई आया है। तो पहले ध्यान दीजिए यहाँ पर कैपिटल ए क्या होता है, इससे बोला जाता है आरहेनियस गुणक या फिर बोला जाता है आवृत्ति गुणक। इसे जो है आप बोल सकते हैं आरहेनियस गुणक या फिर बोल सकते हैं आवृत्ति गुणक या फिर बोल सकते हैं आप कंपनावृत्ति गुणक। याद रखिएगा, इससे आप बोलेंगे यहाँ पर कंपनावृत्ति गुणक, कंपनावृत्ति गुणक या फिर आप इसे बोल सकते हैं यहाँ पर आरहेनियस गुणक, आरहेनियस गुणक। इसके अलावा इसे आप यहाँ पर आवृत्ति गुणक भी बोल सकते हैं। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर आया है पावर में, ध्यान दीजिए ई ए, इससे बोला जाता है सक्रियण ऊर्जा। याद रखिएगा, इससे बोला जाता है सक्रियण ऊर्जा। इसके अलावा ध्यान दीजिए यहाँ पर आया है कैपिटल आर, कैपिटल आर जो होता है यहाँ पर गैस नियतांक होता है, ये होता है गैस नियतांक। और अगर इसके मान की बात करें तो मान याद रखेगा आठ दशमलव तीन एक चार, यहाँ पर आप बता सकते हैं जूल केल्विन इनवर्स, इसके अलावा मोल इनवर्स, ये जो है यहाँ पर आर का मान होता है। इसके अलावा यहाँ पर आया है कैपिटल टी, कैपिटल टी यहाँ पर होता है परम ताप, इससे आप बोलेंगे यहाँ पर परम ताप, इस प्रकार से। तो यहाँ पर जो है ये सभी चीज़ें हो गई। इसके अलावा के क्या होता है इसके बारे में आप लोग पहले से जानते हैं, ये यहाँ पर होता है वेग स्थिरांक। तो अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें कुछ पॉइंट आप लोग नोट भी रखेंगे, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं नोट। तो सबसे पहले यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो ये दिया गया था माइनस ई ए बटे आर टी, इसमें बटे में दिया गया है आर टी, यानी कि ध्यान दीजिए इस प्रकार से दिया गया है माइनस ई ए बटे आर टी, इतना दिया गया है। तो यहाँ पर ये जो मान दिया गया है, अगर इसमें यहाँ पर जो आपका ये कैपिटल टी दिया गया है, यानी कि परम ताप दिया गया है, अगर इसका मान आप बढ़ाएंगे तो ध्यान दीजिए कहाँ दिया गया, बट्टे में दिया गया। और हमेशा जब भी बट्टे वाली संख्या का मान बढ़ता है यहाँ पर, तो इस पूरे संख्या का मान जो होगा वो कम हो जाएगा। तो आप यहाँ पर बता सकते हैं कि टी बढ़ेगा, यानी कि जब आप यहाँ पर ताप बढ़ाएंगे तो ताप बढ़ाने पर ये जो दिया गया है आपको माइनस ई ए बटे आर टी, इसका मान जो है यहाँ पर फिर कम हो जाएगा, यानी कि ये यहाँ पर घटेगा। आप बता सकते हैं का मान घटेगा। तो जब ताप यहाँ पर बढ़ेगा तो इसका मान जो है यहाँ पर घट जाएगा। तो अब ध्यान दीजिए, जब यहाँ पर माइनस ई ए बटे आर टी इसका मान अगर कम होगा तो यहाँ पर ध्यान दीजिए ये कहाँ पर दिया गया था, ई की पावर में दिया गया है। तो इसका मतलब ध्यान दीजिए जब यहाँ पर इसका मान घटेगा तो इसका मतलब जो आपको ये दिया गया है ए ई की power minus E A by R T, इसका मान फिर बढ़ जाएगा। आप बता सकते हैं यहाँ पर इसका मान जो है का मान बढ़ेगा, तो यहाँ पर जो है इसका मान बढ़ जाएगा। और जब इसका मान यहाँ पर बढ़ेगा तो ध्यान दीजिए किसके बराबर है, ये यहाँ पर बराबर है के के, तो फिर इस स्थिति में के का मान यानी कि वेग स्थिरांक का मान बढ़ जाएगा। तो आप बता सकते हैं इसलिए यहाँ पर के जो है ये बढ़ेगा। और अगर के यानी कि वेग स्थिरांक बढ़ेगा तो वेग स्थिरांक ध्यान दीजिए इसके बढ़ने से क्या बढ़ जाएगा, अभिक्रिया का वेग बढ़ जाएगा, यानी कि बोल सकते हैं आप अभिक्रिया की दर जो है ये बढ़ जाएगी, इसका मान जो है यहाँ पर बढ़ेगा। तो ये पॉइंट जो है आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। इसमें आपको बताया गया कि यहाँ पर जो कैपिटल टी दिया गया यानी कि जो परम ताप दिया गया है, अगर ये बढ़ेगा तो ताप के बढ़ने पर क्या होगा, माइनस ई ए बटे आर टी का मान क्या होगा यहाँ पर घट जाएगा। और जब इसका मान घटेगा तो यहाँ पर ये जो दिया गया ए ई की पावर माइनस ई ए बटे आर टी, इसका मान क्या होगा फिर यहाँ पर बढ़ जाएगा। और जब इसका मान बढ़ जाएगा तो यहाँ पर फिर के का मान भी बढ़ेगा, क्योंकि के जो है यहाँ पर इसी पर निर्भर कर रहा है। तो जब के का मान भी यहाँ पर बढ़ जाएगा तो इसका मतलब के के बढ़ने से फिर क्या बढ़ेगा, यहाँ पर वेग बढ़ जाएगा, यानी कि अभिक्रिया की दर बढ़ जाएगी। और ये समीकरण यही बताता है कि अभिक्रिया के वेग पर जो है ताप का क्या प्रभाव पड़ता है, यानी कि जो अभिक्रिया का वेग है उस पर जो है ताप का क्या प्रभाव पड़ता है। तो जब आपने यहाँ पर ताप बढ़ाया तो यहाँ पर ध्यान दीजिए अभिक्रिया का वेग क्या हो गया, लास्ट में बढ़ गया है। तो इस प्रकार इस समीकरण के द्वारा यही प्रस्तुत किया गया था कि अभिक्रिया का वेग जो है किस प्रकार से ताप पर निर्भर करता है, यानी कि ताप के बढ़ने से जो है अभिक्रिया का वेग जो है किस प्रकार से बढ़ जाता है।